हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर के आया हूँ। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को जरा भी स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा ताकि आपको सही से समझ में आए। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि नेचर क्या होता है किसी भी quadratic equation का। तो फिर ठीक है, वीडियो पूरा देखिएगा। वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन हमारे पास, find the discriminant of the quadratic equation two x square minus four x plus three is equal to zero and hence find the nature of its root. देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये बताना है कि इसका discriminant क्या होगा। अब जिसको जिसको discriminant पता है ना, वो कमेंट बॉक्स में discriminant का फार्मूला राइट करो। जिसको नहीं पता है वो अभी मैं बताऊंगा आगे। फिर discriminant बताने के बाद में उसका नेचर बताना है कि नेचर क्या होता, कितने टाइप के discriminant होते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, जो discriminant होता है उसको डी से रिप्रेजेंट करते हैं। discriminant होगा b square minus four a c, ठीक है। अब इसकी वैल्यू देखो तीन प्रकार से होती है। First, b square minus four a c अगर ग्रेटर देन जीरो है, यहां पर two distinct real root मिलेंगे। क्या मिलेंगे? Two distinct real root. अगर मान लो b square minus four a c zero के इक्वल हो रहा है, तो यहां पर टू इक्वल रियल रूट मिलेंगे। क्या मिलेंगे? टू इक्वल रियल रूट मिलेंगे। अगर मान लो b square minus four a c की जो वैल्यू है वो लेस देन जीरो हो जाती है, तो आपको नो रियल रूट, आपको कोई भी रियल रूट नहीं मिलेगा। क्लियर बात है? तो पहले वाले केस में क्या मिलेगा आपको? two distinct real root, जबकि इसकी वैल्यू जीरो से बड़ी होनी चाहिए। जीरो से बड़ी होने का मतलब होता है कि plus one plus two plus three like this, okay. यहाँ पर इक्वल टू जीरो हो जाएगा, चलेगा, और लेस देन जीरो होने का मतलब माइनस में वैल्यू आनी चाहिए। तो ये हो गया हमारे discriminant. ये हमारा होता है discriminant का फार्मूला। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हो। इसके बाद मैं इसे इरेज करके क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा। तो अब सॉल्यूशन करते हैं इसका। Solution, the above equation is of the form of ax square plus bx plus c is equal to 0, where a is equal to, देखो a की वैल्यू अपने पास 2 है, b की वैल्यू माइनस फोर है और c की वैल्यू कितना है 3। देखो ये माइनस फोर और ये 3, ये c की वैल्यू हो गया।
देन अब देखो discriminant चेक करने के लिए discriminant का फार्मूला लगाएंगे जो होता है हमारे पास b square minus four a c. तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखो b की वैल्यू कितना है माइनस फोर, तो इसको ब्रैकेट में रखेंगे माइनस फोर इंटू ए की वैल्यू टू है हमारे पास, टू रख देंगे, और c की वैल्यू थ्री है रख देंगे। तो यहाँ पर देखो माइनस फोर, देखो माइनस जब भी होगा और अगर उसके पावर इवन होगी तो साइन प्लस में आएगा। जैसे यहाँ पर माइनस फोर का होल स्क्वायर है तो स्क्वायर जो होता है इवन है तो ये प्लस हो जाएगा। फोर फोर जा सिक्सटीन माइनस फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो जब ट्वेंटी फोर से सिक्सटीन को माइनस करेंगे तो देखो नंबर बड़ा है ट्वेंटी फोर, तो इसका साइन लेंगे माइनस, ट्वेंटी फोर माइनस सिक्सटीन करेंगे तो आंसर आ जाएगा एट, यानी आंसर कितना हो गया माइनस एट। अब आप मुझे बताओ जो माइनस एट है वो जीरो से बड़ा है या छोटा है? ऑब्वियसली माइनस एट जीरो से छोटा है, है ना, लेस है। तो यहां पर देखो which is less than zero, देखो जीरो आ गया तो roots के नेचर कैसे होंगे, तो यहां पर लिखेंगे नेचर ऑफ roots, आप यहां पर ऐसे लिख लीजिए नो रियल रूट। क्या चीज? नो रियल रूट, आपको कोई भी वास्तविक रूट नहीं मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा? नो रियल रूट। क्या मिलेगा? नो रियल रूट। तो अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में जरूर राइट कीजिए। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।